Silence within यानि मन की शांती की ओर हमारे इस सफर में आपका स्वागत है जहां हम अपने भीतर की गहराईयों को समझने और शांती प्राप्त करने की कोशिश करेंगे यह सफर न केवल हमारे मानसिक स्वास्थी के लिए महत्वपूर्ण है बल्कि यह हमारे शारीरिक और आध्यात्मिक स्वास्थी को भी सम्रिद करता है जो आपको holistic wellness तक ले जाएगा holistic wellness का मतलब है कि हम अपने जीवन के हर पहलू को संतुलित और स्वस्थ बनाए रखें यह केवल शारीरिक स्वास्थी तक सीमित नहीं है बल्कि मानसिक भावनात्मक और आध्यात्मिक स्वास्थी को भी शामिल करता है आज की भाग दौड भरी जिंदगी में जहां हर तरफ शोर और डिस्ट्रैक्शन्स हैं वहां शांत मन का महत्व बहुत बढ़ जाता है हम अकसर अपने काम, परिवार और अन्य जिम्मेदारियों में इतने व्यस्थ हो जाते हैं कि अपने मानसिक स्वास्थी की देख भाल करना भूल जाते हैं लेकिन यह महत्वपूर्ण है कि हम अपने लिए समय निकालें और अपने मन को शांत करें यह हमारी वेल बींग की नीव है जो हमें खुद से और इस दुनिया से गहराई से जुड़ने में मदद करता है जब हम अपने मन को शांत करते हैं तो हम अपने अंदर की आवाज को सुन सकते हैं और अपने सच्चे आत्म को पहचान सकते हैं यह हमें अपने जीवन के उद्देश को समझने और उसे प्राप्त करने में मदद करता है एक शांत मन न केवल हमारे शारीरिक स्वास्थे को बेहतर बनाता है बलकि हमारे आध्यात्मिक जीवन को भी समृध्ध बनाता है और एक संतुलित जीवन का मार्ग प्रशस्थ करता है जब हमारा मन शान्त होता है तो हम अपने शरीर की जरूरतों को बहतर तरीके से समझ सकते हैं और उन्हें पूरा कर सकते हैं यह हमें एक स्वस्थ और संतुलित जीवन जीने में मदद करता है हमारा मन और शरीर गहराई से जुड़े हुए हैं मानसिक शान्ति में कोई भी गड़बड़ी अक्सर शारिरिक बीमारियों का रूप ले लेती है जब हम तनाव में होते हैं तो हमारा शरीर भी उस तनाव को महसूस करता है और यह वी भुन इसाथ सुनने सिंग शार यामे संडिकी सैंशिक समस्या याओं का कारण बन सकता है इ जो हमें एक स्वस्थ और उर्जावान जीवन जीने में मदद करता है यह संबंध हमें जीवन की चुनोतियों का सामना करने की ताकत देता है और हमें अपने लक्षियों को प्राप्त करने में मदद करता है इस तरह की अभ्यास से हमें कई फायदे होते हैं जैसे बहतर भावनात्मक, संतुलन और जीवन में संतुष्टी. Mindfulness अभ्यास हमें वर्तमान क्षण में जीने की कला सिखाता है, जिससे हम अपने जीवन के हर पल का आनन्द ले सकते हैं और अपने अनुभवों को पूरी तरह से महसूस कर सकते हैं. मेरे साथ इस यात्रा में शामिल हों और जाने कि हमारे अंदर की आवाज को शांत करने का हमारे संपूर्ण स्वास्थे पर कितना गहरा प्रभाव पड़ता है. ये यात्रा हमें अपने जीवन के हर पहलू को संतुलित और स्वस्थ बनाने में मदद करेगी, जिससे हमें एक खुशहाल और संतुष्ट जीवन जी सके. Meditation और Deep Breathing Exercises हमारे मन को शांत करने के सबसे प्रभावी तरीकों में से एक हैं. ये तक्नीकें हमें अपने विचारों को नियंतरित करने और अपने मन को शांत करने में मदद करती हैं. जब हम ध्यान करते हैं, तो हम अपने विचारों को शांत कर सकते हैं और अपने अंदर की शांती को महसूस कर सकते हैं. प्रकृती के साथ जुड़ना भी हमारे मानसिक स्वास्ति के लिए बहुत फाइदे मंद हो सकता है. जब हम प्रकृती में समय बिताते हैं, तो हम अपने मन को शांत कर सकते हैं और अपने तनाव को कम कर सकते हैं. प्रकृती की सुंदर्ता और शांती हमें अपने जीवन के तनावों से दूर ले जाती हैं और हमें एक नई उर्जा देती हैं. स्वस्थ आहार भी हमारे मानसिक और शारिरिक स्वास्थ के लिए महत्वपूर है जब हम स्वस्थ और संतुलित आहार लेते हैं तो हमारा शरीर और मन दोनों ही बहतर तरीके से काम करते हैं स्वस्थ आहार हमें उर्जा देता है और हमारे मानसिक स्वास्थे को भी बहतर बनाता है नियमित शारिरिक व्यायाम भी हमारे मानसिक और शारिरिक स्वास्थे के लिए महत्वपून है योग और अन्यशारिरिक व्यायाम हमें अपने शरीर को मजबूत बनाने और अपने मन को शांत करने में मदद करते हैं ये व्यायाम हमें तनाव को कम करने और हमारे मानसिक स्वास्थे को बेहतर बनाने में मदद करते हैं Journaling और Shrive Writing भी हमारे मानसिक स्वास्थे के लिए बहुत फायदे मन्द हो सकते हैं। जब हम अपने विचारों और भावनाओं को लिखते हैं, तो हम उन्हें बेहतर तरीके से समझ सकते हैं और उन्हें नियंतरित कर सकते हैं। यह हमें अपने जीवन के अनुभवों को समझने और उनसे सीखने में मदद करता है। सामाजिक संबंध भी हमारे मानसिक स्वास्थे के लिए महत्वपूर्ण है। जब हम अपने दोस्तों और परिवार के साथ समय बिताते हैं, तो हम अपने तनाव को कम कर सकते हैं और अपने मानसिक स्वास्थे को बेहतर बना सकते हैं। सामाजिक संबंध हमें समर्थन और प्यार देते हैं जो हमारे मानसिक स्वास्थे के लिए महत्वपूर है रचनात्मक गतिविधियां जैसे कि कला और संगीत भी हमारे मानसिक स्वास्थे के लिए बहुत फायदेमंद हो सकती है ये गती विधियाओं हमें अपने विचारों और भावनाओं को व्यक्त करने का एक तरीका देती है और हमें अपने तनाव को कम करने में मदद करती है कला और संगीत हमें अपने अंदर की शांती को महसूस करने में मदद करते है अच्छी नींद भी हमारे मानसिक और शारिरिक स्वास्थे के लिए महत्वपूर्ण है जब हम अच्छी नींद लेते हैं तो हमारा शरीर और मन दोनों ही बहतर तरीके से काम करते है अच्छी नींद हमें उर्जा देती है और हमारे मानसिक स्वास्थे को भी बहतर बनाती है आभार प्रकट करना और सकारात्मक सोच भी हमारे मानसिक स्वास्थे के लिए महत्वपूर है जब हम अपने जीवन में आभार प्रकट करते हैं तो हम अपने जीवन के सकारात्मक पहलूं पर ध्यान केंद्रित कर सकते हैं और अपने तनाव को कम कर सकते हैं सकारात्मक सोच हमें अपने जीवन के हर पहलू को बहतर बनाने में मदद करती हैं सामुदाइक सहभागिता और स्वयन सेवा भी हमारे मानसिक स्वास्थे के लिए महत्वपून है जब हम अपने समुदाइक के साथ जुड़ते हैं और दूसरों की मदद करते हैं तो हम अपने जीवन में एक उद्देश्य महसूस कर सकते हैं और अपने मानसिक स्वास्थे को बेहतर बना सकते हैं। सामुदाइक सहभागिता हमें समर्थन और प्यार देती है, जो हमारे मानसिक स्वास्थे के लिए महत्वपूर्ण है। Mindfulness Retreats और Wellness Workshops भी हमारे मानसिक स्वास्थे के लिए बहुत फाइदे मन्द हो सकते हैं। ये कारेकरम हमें अपने मन को शांत करने और अपने जीवन को संतुलित बनाने में मदद करते हैं। Mindfulness Retreats और Wellness Workshops हमें अपने जीवन के हर पहलू को बेहतर बनाने में मदद करते हैं। व्यक्तिकत विकास और आत्म सुधार भी हमारे मानसिक स्वास्थे के लिए महत्वपूर्ण हैं। जब हम अपने जीवन में सुधार करने की कोशिश करते हैं, तो हम अपने मानसिक स्वास्थे को बेहतर बना सकते हैं। और अपने जीवन को संतुलित बना सकते हैं. व्यक्तिकत फिकास और आत्म सुधार हमें अपने जीवन के हर पहलू को बेहतर बनाने में मदद करते हैं. आध्यात्मिक अभ्यास जैसे कि ध्यान और प्रार्थणा भी हमारे मानसिक स्वास्थे के लिए महत्वपूर्ण है यह अभ्यास हमें अपने मन को शांत करने और अपने जीवन को संतुलित बनाने में मदद करते है आध्यात्मे का अभ्यास हमें अपने जीवन के हर पहलू को बहतर बनाने में मदद करते है इस holistic wellness journey में हमारे साथ शामिल हो और जाने कि कैसे हम अपने जीवन के हर पहलू को संतुलित और स्वस्थ बना सकते हैं यह यात्रा हमें अपने जीवन के हर पहलू को बेहतर बनाने में मदद करेगी जिससे हम एक खुशहाल और संतुष्ट जीवन जी सके हमारे साथ इस यात्रा में शामिल हो और अपने जीवन को संतुलित और स्वस्थ बनाए चलिए शुरुआत करते हैं mindfulness और meditation की कला से यह दो ऐसी बुनियादी तक्नीकें हैं जो मन के अंदर के शोर को शान्त करने में मदद करती है mindfulness हमें वर्तमान में जीना सिखाती है अपने विचारों और भावनाओं को बिना किसी judgment के देखना सिखाती है सांस लेने के सरल अभ्यासों से शुरुआत करें हर सांस पर ध्यान के इंद्रित करें जो आपके मन को स्थिर करता है और आपको वर्तमान मिलाता है दूसरी और meditation हमें और गहराई तक ले जाती है हमारे अंदर विशाल शांती का स्थान बनाती है यह बिना उलजे मन की प्रवृत्यों को देखने के बारे में है नियमित रूप से अभ्यास करने पर आप तनाव में उलेखनी ये कमी और अपनी समग्र मानसिक्स पष्टता में प्रद्ध देखेंगे अपने मन की कल्पना एक अशांत समुद्र के रूप में करें meditation इन पानी को शांत करने में मदद करती आए आपकी आंतरिक शांती की गहराई को प्रकट करती आए इन प्रैक्टिस को रोजाना करें और देखें कि कैसे आपका मानसिक परिद्रश्य बदलता है सांस लेना सबसे बुनियादी लेकिन महत्पून क्रिया है जो हमारे जीवन को बनाए रखती है इस अध्याय में हम breathing exercises के बारे में जानेंगे जो मानसिक संतुलन बनाए रखने के लिए एक महत्पून उपकरण है नियंत्रित श्वास या प्राणायाम का अभ्यास हमारे शरीर में उर्जा के प्रवाह को नियंत्रित करने में मदद करता है हमारी भावनात्मक और शारीरिक स्थिति को स्थिर करता है गहरी धीमी सांसों से शुरुआत करें अपने फेफ़डों को हवा से भरने के लिए गहरी सांस ले और धीरे धीरे सांस छोड़ें, सारा तनाव छोड़ें चिंता या तनाव के समय ये सरल तक्नीक एक शक्तिशाली सहारा हो सकती है जैसे जैसे आप अधिक जटिल पैटर्न में महारत हासिल करते हैं आप शांती और नियंतरन के गहरे स्थरों को खूलेंगे ये अभ्यास केवल सांस लेने के बारे में नहीं है बलकि आपके भीतर जीवन शक्ति के साथ फिर से जुड़ने के बारे में है सांस लेने की व्यायाम को अपनी दिनचर्या का हिस्सा बनाए और देखें कि वे आपके दिन को कैसे बदलते हैं आपके दिमाग को साफ करते हैं और आपके उर्जास्तर को बढ़ाते हैं अपनी खोज में और गहराई में जाते हुए आईए बॉडी स्कैन मेडिटेशन पर ध्यान के इंद्रित करें शरीर के प्रतिजाग रूपता बढ़ाने और तनाव को दूर करने की एक तकनीक इस अभ्यास में आपके शरीर को सिर से पैर तक मांसिक रूप से स्कैन करना तनाव के क्षेत्रों को देखना और सचेत रूप से उन्हें आराम देना शामिल है अपने सिर के ताज से शुरू करें और धीरे धीरे अपना ध्यान अपने पैर की उंगलियों तक ले जाएं ये तरीका ना केवल शारिरिक तनाव को कम करने में मदद करता है बलकि आपकी जागरूपता को वर्तमान में वापस लाने में विसाहता करता है ये शरीर के माध्यम से एक यात्रा है जहां हर हिस्से को स्विकार किया जाता है और शांत किया जाता है नियमित रूप से body scan meditation का अभ्यास करने से आप शरीर की जागरूपता की एक heightened भावना विक्सित करेंगे जो तनाव के संकेतों को जल्दी पहचानने और उनका प्रभावी ढंक से जवाब देने में आवश्यक है आराम दायक नींद के लिए आराम करने और तैयारी करने के लिए इस अभ्यास को अपनी शाम की दिन चर्या में शामिल करें अपने मानसिक और शारीरिक स्वास्थे दोनों को बढ़ाएं जैसे जैसे हम समाप्त करते हैं, याद रखें कि संपूर्ण स्वास्थि प्राप्त करने के लिए शांत मन का पोशन करना कितना महत्पूर्ण है चर्चा की गई तकनीकें आपके अंदर के शोर को शांत करने और आपके जीवन की गुणवत्ता को बढ़ाने के आपके उपकरण है तनाव और चिंता को कम करने से लेकर एकागरता और भावनात्मक सिर्ता में सुधार तक प्रत्येक अभ्यास अद्वितिय लाभ प्रदान करता है अपनी आंत्रिक आवाज को शांत करके अपने जीवन को बदलने के लिए तैयार हैं इन 20 आवश्यक तकनीकों को अपनी दिनचर्या में शामिल करके आज ही शुरुआत करें अगर आपको एह वीडियो मददगार लगा तो लाइक, शेयर और लाइफ चेंजिंग टिप्स के लिए सब्सक्राइब जरूर करें आईए मिलकर इस इनर पीस और होलिस्टिक वेलनेस की यात्रा को शुरू करें साथ मिलकर हम शान्ती और संतुष्टी का जीवन बना सकते हैं कदम दर कदम, सांस दर सांस